Hello guys, welcome to history of future education YouTube channel. आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ उस प्रोसेस के बारे में एप्लीकेशन form को भरने की, जिस वैकेंसीज़ के लिए एप्लीकेशन form निकाले गए हैं HP Vidhan Sabha सेक्रेटरिएट में। तो डिफरेंट पोस्ट यहाँ पे निकाली गई हैं, डिफरेंट नंबर ऑफ वैकेंसीज़ हैं, गजेटेड पोस्ट हैं, नॉन गजेटेड पोस्ट हैं, रेगुलर बेसिस पे ये वैकेंसीज़ जो हैं भरी जाने वाली हैं, जिसमें वैकेंसीज़ हैं आपकी अगर बात करें पोस्ट वाइज तो रिपोर्टर की पोस्ट है, जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर की पोस्ट है, क्लर्क की पोस्ट है, ड्राइवर, फ्राश, चौकीदार और क्लीनर की यहाँ पे वैकेंसीज़ हैं और रेगुलर बेसिस पे ये वैकेंसीज़ भरी जाने वाली है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आपको इसके लिए एप्लीकेशन form online भरना होगा। तो घर बैठे ही आप अपना एप्लीकेशन form भर पाएंगे, अपने जो भी आपके पास डिवाइस है डिजिटल उससे आप भर पाएंगे आसानी से। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिए ताकि आपको इसकी सारी जानकारी मिल सके। चैनल पे अगर आप नए हैं और इसी तरह की जानकारी आगे भी चाहते हैं तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले कि कैसे आपको एप्लीकेशन form भरने की शुरुआत करनी है। तो सबसे पहले तो आपको उनकी वेबसाइट पे जाना है जो कि है e Vidhan dot N I C dot in. ये HP Vidhan Sabha सेक्रेटरिएट की वेबसाइट है। तो इस पे जब आप जाएंगे तो आपको ये देख रहे हैं स्क्रीन पे रिक्रूटमेंट, जहाँ पे ये लाल एरो है, ये रिक्रूटमेंट सेक्शन पे आपके जा, आपको जाके जो है यहाँ पे क्लिक करना होगा। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का कुछ जो ये पैटर्न होगा निकल के आएगा। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है आपके एडवर्टीज़मेंट का नाम, टाइटल है, डिटेल्ड एडवर्टीज़मेंट है और यहाँ पे अप्लाई लिंक होगा। तो आपको यहाँ पे जाना है, यहाँ पे आपको अप्लाई नाउ करना है। जब आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे उसके बाद जो है कुछ इस तरह का पैटर्न आपके सामने जो है वहाँ पे आपको दिखेगा। यहाँ पे जाके आपने जो है सबसे पहले अपनी जो है पेमेंट करनी है, प्रोसीड टू मेक पेमेंट, यहाँ पे आपको जो है क्लिक करना होगा। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का SBI का यहाँ पे जो पेज है वो खुलेगा, जहाँ पे आपको रीड एंड एक्सेप्ट ये यहाँ पे जो है टिक करना होगा। उसके बाद प्रोसीड के बटन पे आपको क्लिक करना है। उससे पहले मैं आपको बता दूं फ़ीस कितनी लगेगी आपकी। जनरल कैटेगरी के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरा चार्ट बताया गया है किस पोस्ट के लिए कितनी आपको फ़ीस पे करनी होगी। फीमेल कैंडिडेट्स के लिए कोई फ़ीस नहीं होगी, एक्स सर्विसमैन के लिए कोई फ़ीस नहीं होगी। S C S T, O B C, B P L के लिए ये वाला चार्ट है जहाँ पे फ़ीस मेंशन की गई है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसके बाद क्या होगा, यहाँ पे आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। जब आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपसे जो है यहाँ पे पेमेंट कैटेगरी पूछी जाएगी। तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा HP Vidhan Sabha examination fees.
जब आप क्लिक कर देंगे HP Vidhan Sabha एप्लीकेशन फ़ीस पे तो इस तरह का पेज जो है आपके सामने ओपन होगा, जिसमें आपको सेलेक्ट करनी होगी पेमेंट कैटेगरी जो आपने पहले ही कर दी है। उसके बाद आएगा नेम ऑफ पोस्ट, तो जिस भी पोस्ट के लिए आप एप्लीकेशन form भर रहे हैं, रिपोर्टर के लिए, जूनियर स्किल्स, यानी कि जिस पोस्ट के लिए आप एप्लीकेशन form भर रहे हैं उसको यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा। अपना नाम, फादर्स नेम, अपनी डेट ऑफ बर्थ, अपना एड्रेस, अपना मोबाइल नंबर, अपनी कैटेगरी, यानी कि जो भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं वो यहाँ पे आपको मेंशन करनी है। उसके बाद आएगी आपकी सब कैटेगरी, तो जो भी आपकी सब कैटेगरी होगी वो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। फ़ीस अमाउंट, यानी कि कितना अमाउंट जो है आपने पे करना है आपकी पोस्ट के लिए, आपने जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया आपका जो चार्ट था फ़ीस का वो आप यहाँ से देख सकते हैं, वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। रिमार्क्स दे सकते हैं, यानी कि किस लिए आप ये कर रहे हैं या किस लिए फ़ीस आप जो भी लिखना होगा, अगर ज़रूरी नहीं है, जो भी अगर आप नहीं लिखना चाहते हैं तो वो भी ज़रूरी नहीं है। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे अपना name, date of birth, mobile number यहाँ पे, और जो ये इमेज शो हो रही है ये वाली, इस पे जो है आपको यहाँ पे ये फिलअप करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट बटन पे जो है वो क्लिक कर देना है। जब आप सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे उसके बाद जो है इस तरह का कुछ फॉर्मेट जो है आपके सामने आएगा, यानी कि आपको देखनी है एक बार डिटेल आपने जो भरी है वो सही है, चेक करनी है। उसके बाद आपको कंफर्म जो यहाँ पे दिया हुआ है उस पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का कुछ पेज जो है सामने आपके आ जाएगा। तो आपको सेलेक्ट करना है, अगर आप नेट बैंकिंग के थ्रू करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं, अगर आप कार्ड पेमेंट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं, अगर आप अदर पेमेंट मोड्स यूज़ करना चाहते हैं या फिर यूपीआई के थ्रू करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। जब आप पेमेंट कर देंगे सक्सेसफुली आपकी पेमेंट जो होगी वो हो जाएगी। तो एक बात जो है आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि आपको नोट कर लेना है अपना SBI collect reference number, ये आपको नोट कर लेना है, क्योंकि जब आप एप्लीकेशन form की डिटेल्स भरेंगे तो वहाँ पे आपसे पूछा जाएगा। और आपकी जो SBI collect pay in slip यानी कि जो रिसिप्ट होगी अपनी, जो आपने एप्लीकेशन फ़ीस पे की होगी, उसकी जो पीडीएफ कॉपी है वो भी आपको यहाँ पे अपलोड करनी होगी, लगानी होगी, तो वो भी आपको संभाल के वो जो है उसको सेव करना होगा। जब आपकी ये फ़ी पेमेंट आपने एप्लीकेशन जो उसका स्लिप नंबर था, स्लिप आपने डाउनलोड कर ली, अब आपने आना है दूसरे ऑप्शन पे, यानी कि यहाँ पे, यानी कि click here to apply online. अब आप दूसरे स्टेप पे आएंगे। उसके बाद जो है यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस बताई गई हैं जो आपको फॉलो करनी होंगी। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें आपका जो फोटोग्राफ है, जो स्कैंड फोटोग्राफ होगा, उसका साइज़ लेस देन 50 के बी होना चाहिए, और जो आपका स्कैंड सिग्नेचर है उसका साइज़ 4 टू 12 के बी के बीच में होना चाहिए। आपकी डिटेल्स जो ट्रांजैक्शन आपने की है, जैसे कि आपका मैंने बताया था रेफरेंस नंबर जो है वो आपको एप्लीकेशन form में मेंशन करना होगा। और अब अपलोड कौन से डॉक्यूमेंट्स करने हैं उन पे आते हैं। तो ये जितने भी अपलोड डॉक्यूमेंट्स बताऊंगा ये एक सिंगल पीडीएफ के द्वारा ही आपको अपलोड करने होंगे, जिसमें आपकी स्कैन कॉपी होगी डेट ऑफ बर्थ प्रूफ की, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट्स होंगे आपके, जिसमें डिग्री या फिर diploma certificates along with your final year और कंप्लीशन मार्कशीट जो स्कैन कॉपी होगी वो लगेगी। रिजर्वेशन अगर आप कोई क्लेम कर रहे हैं तो आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट लगेगा। क्लास थ्री या फिर क्लास फोर पोस्ट के लिए आप एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हैं तो बोनाफाइड हिमाचली सर्टिफिकेट लगेगा। और एग्जामिनेशन फ़ीस जो आपकी है, उसकी जो रिसिप्ट है वो आपको यहाँ पे अटैच करनी होगी। तो जो मैंने बताया क्लास थ्री और क्लास फोर पोस्ट तो जो रिपोर्टर की पोस्ट है वो क्लास वन पोस्ट है, जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर की क्लास थ्री है, क्लर्क की भी क्लास थ्री पोस्ट है और ड्राइवर की है आपकी क्लास थ्री पोस्ट, फ्राश क्लास फोर पोस्ट, चौकीदार क्लास फोर पोस्ट और क्लीनर की है क्लास फोर पोस्ट। तो इसके हिसाब से ही आपको वहाँ पे अपना सर्टिफिकेट अटैच करना होगा। अब इसके बाद जब आप अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक कर देंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने ओपन होगा, जहां पे आपको अपनी डिटेल्स जो हैं भरनी होंगी। तो पहले आएगा नेम ऑफ पोस्ट, जिस पोस्ट के लिए आप एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे हैं। उसके बाद आपका आएगा यहाँ पे नेम सबसे पहले यहाँ पर। उसके बाद जो है आपके पेरेंट्स का नेम, यानी कि son of, daughter of, wife of, जो भी आपका होगा। डेट ऑफ बर्थ आएगी, जेंडर आएगा, कैटेगरी आएगी, उसके बाद सब कैटेगरी आएगी, परमानेंट एड्रेस आपको फिल करना है, एड्रेस फॉर कॉरेस्पॉन्डेंस, आपको मोबाइल नंबर कंपलसरी है यहाँ पे सबमिट करना। एग्जामिनेशन की डिटेल्स, यानी कि जो भी आपने एग्जामिनेशन पास किया है मैट्रिक और उससे आगे, वो यहाँ पे मेंशन करना होगा। ईयर ऑफ पासिंग, यानी कि कब पास किया है, परसेंटेज कितनी है और किस बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी से आपने वो पास किया है। देन आपका अगर कोई एक्सपीरियंस है, अगर आप सर्विस में हैं या कोई पहले का एक्सपीरियंस है तो वो यहाँ पे आप उसकी डिटेल्स जो हैं फिलअप करेंगे। नेक्स्ट डिटेल्स आपकी आएंगी ऑनलाइन बैंक ट्रांजैक्शन नंबर या फिर ऑनलाइन बैंक ट्रांजैक्शन और चलान डेट। तो यहाँ पे जो है आपको अपनी जो डिटेल्स हैं फ़ीस की वो भरनी होंगी। तो यहाँ पे आप अपनी ट्रांजैक्शन नंबर भरेंगे, ट्रांजैक्शन डेट भरेंगे, कितना अमाउंट आपने पे किया है वो यहाँ पे फिलअप करेंगे। उसके बाद आपकी यहाँ पे अपलोड होगी फ़ोटोग्राफ इस साइड, तो यहाँ पे आपको अपलोड करनी है अपनी फ़ोटोग्राफ, जो कि साइज़ आपका 12 से 50 के बीच में होना चाहिए। और इस तरफ आपका आएगा सिग्नेचर जो 4 से 12 के बीच में होनी चाहिए। और यहाँ पे आपको करना है अपना अपलोड डॉक्यूमेंट। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट्स जो होंगे दसवीं से लेके आगे जितने भी, उस सभी डॉक्यूमेंट्स की स्कैंड कॉपीज़ को आपको सिंगल पीडीएफ में मर्ज करके यहाँ पे एक सिंगल पीडीएफ की फॉर्म में अपलोड करना है। यहाँ पे डिक्लेरेशन में आपको टिक करना है और सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना है।
जब आप सबमिट कर देंगे एप्लीकेशन फॉर्म तो इस तरह का आपका कुछ जो है लास्ट में आएगा thank you for submitting this form. और उसके बाद जो है पहले आपका एप्लीकेशन नंबर भी आपको शो होगा, वो एप्लीकेशन नंबर भी आपको जो है जैसे यहाँ देख सकते हैं your application number is this one. तो इस तरह से एप्लीकेशन नंबर जो आपका आएगा वो भी आपको संभाल के रखना है, प्रिंट कर लेना है इस एप्लीकेशन फॉर्म को। यहाँ पे देखिए लास्ट में दिया गया है print a copy of your application, तो प्रिंट कर लेना है इसको, अपनी एप्लीकेशन की कॉपी को, ताकि जब भी आपका पर्सनल इंटरव्यू हो या फिर इवैल्यूएशन प्रोसेस हो उसमें आपकी ये यूज़ होगी, वहाँ पे आपकी जो है ये यूज़ में आ जाए। तो यही था पूरा प्रोसेस इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करने का। अगर आपके फिर भी कोई डाउट्स हों तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिए और इसी तरह की जानकारी आगे भी पाना चाहते हैं हिमाचल एग्ज़ाम्स के रिलेटेड या फिर हिमाचल पेपर्स या फिर हिमाचल जॉब से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन, तो इस चैनल पे ज़रूर बने रहिए। सब्सक्राइब आज ही कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। So thank you guys for watching this video. मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियोज़ में।